Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेंगे नेचुरल गैस, फिर आते हैं क्रूड ऑयल की तरफ। दोनों ही जगह हम लोग देखेंगे किन लेवल्स पे बाइंग और किन लेवल्स पे हम लोग को यहाँ पे सेलिंग करनी चाहिए। बट ऑब्वियसली हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कल की मार्केट में यहाँ पे क्या हुआ था, क्योंकि सबसे ज़्यादा सीखने को हम लोग को तभी मिलता है जब हम लोग बैक टेस्ट करते हैं। बैक टेस्ट मतलब जब हम लोग पुराना जाके देखते हैं कि क्या हुआ था मार्केट में, कैसे हुआ था मार्केट में। तो अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो कल के दिन में हम लोग ने यहाँ पे डिस्कशन किया था। सबसे पहले हम लोगों ने बोला था कि यहाँ पे अगर डाउन साइड अगर देखा जाए तो मोमेंटम स्लोअर हो रहा है। हर बार अगर देखा जाए तो डाउन साइड पे अगर आप लोग नोटिस करोगे तो कैंडल की साइजेस छोटी हो रही है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हम लोग को यहाँ पे बॉटम देखने के लिए मिल सकता है। अब बात की जाए तो हम लोग ने यहाँ पे देखा था कि अपसाइड के लिए हम लोग को यहाँ पे इन वाले लेवल्स तक का दो टारगेट रखना चाहिए। उसके बाद अगर अपसाइड पे मोमेंटम बड़ा चाहिए हम लोग को तो ये वाले लेवल्स यहाँ पे ब्रेक करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। डाउन साइड पे हम लोग ने यहाँ पे ट्रेड के लिए ये डिस्कस किया था कि यहाँ पे एक छोटा सा हम लोग के पास सपोर्ट है, तो मार्केट अगर इन वाले लेवल्स को ब्रेक नहीं कर पाती है तो हो सकता है आपको यहाँ पे अपने ही एंट्री पॉइंट पे स्टॉप लॉस लगाना पड़े, ताकि आप लोग ब्रेक इवन पे एटलीस्ट एग्जिट कर पाओ। और अगर इसके नीचे चली जाती है तो हम लोग को डाउन साइड मोमेंटम भी देखने के लिए मिल जाता। बट मोस्टली वही हुआ जो हम लोग यहाँ पे प्रेडिक्ट करने की कोशिश कर रहे थे कि अपसाइड मोमेंटम आने के चांसेस ज़्यादा है। अब यहाँ पे आज के दिन पे अगर देखा जाए तो आज के पहले तो कल की ड्राइंग हटा लेते हैं हम लोग, अब यहाँ पे इसका काम नहीं है कुछ। यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक गैप है तो इसको मार्क करके चलो, अगर ये गैप फिल करता है तो उसके बाद हम लोग को डाउन साइड देखने के लिए मिल जाएगा। अदरवाइज यहाँ पे हम लोग को अपसाइड मोमेंटम पे ही ट्रेड देखने के लिए मिलेंगे। अभी यहाँ पे अगर देखा जाए तो आप लोग देख सकते हो अभी के लिए एक अच्छा समय है। यहाँ पे अगर देखो तो मार्केट कंसोलिडेट कर चुकी है और यहाँ पे अपर साइड पे मार्केट लगातार अपने पोजीशन मेंटेन की हुई है। तो अल्टीमेटली यहाँ पे 146.20 के ऊपर अगर मार्केट क्लोजिंग दे जाती है तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड के अंदर एंट्री कर सकते हैं। अभी के लिए देखा जाए तो वैसे एक हम लोग का यहाँ पे छोटा सा जो आज का यहाँ पे रेजिस्टेंस है इसको ब्रेक किया है मार्केट ने, बट एक बार हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं कि प्रॉपर हम लोग को इसके ऊपर क्लोजिंग दे दे, उसके बाद हम लोग को हो सकता है अपसाइड मोमेंटम देखने के लिए मिल जाए। अगर उसके बाद भी यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल रह रही है तो हो सकता है कि कुछ समय के बाद मोमेंटम मिले। तो अभी के लिए स्टॉप लॉस हम लोग को छोटा लेना यहाँ पे जरूरी है। अगर एक बार यहाँ पे हम लोग को क्लोजिंग मिल जाती है, इसके ऊपर प्रॉपर क्लोजिंग देने का वेट करना, 5 मिनट पे भी आप लोग देख सकते हो, बट 15 मिनट हम कहेंगे और 10 मिनट ज़्यादा हम प्रेफर करेंगे। उसके बाद अगर breakout मिल जाता है तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हम लोग ले सकते हैं। टारगेट्स की अगर बात की जाए तो टारगेट्स हम लोग को अच्छे खासे देखने के लिए मिल सकते हैं। यहाँ पे अगर मतलब मान लो कि अगर पूरे बड़े मोमेंटम की बात कर रहे हैं तो 150.90 का भी टारगेट देखने के लिए मिल सकता है, बट वो थोड़ा सा एक देखा जाए तो काफ़ी बड़ा टारगेट है। एक छोटा सा टारगेट भी हम लोग को बीच में रखना चाहिए ताकि हम लोग बीच में एक बार को प्रॉफिट बुकिंग भी कर पाए कहीं ना कहीं। अगर देखा जाए तो इस वाले स्विंग लो के आसपास हम लोग कहीं ना कहीं फिर हम लोग टारगेट रख सकते हैं, जो कि बहुत दूर नहीं है। अल्टीमेटली यहाँ पे 149.50 के आसपास हम लोग प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेना स्टार्ट कर दे। 150 क्योंकि थोड़ा सा बड़ा टारगेट है, इसलिए थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे एक तरह से अगर देखा जाए तो छोटे टारगेट की भी बात कर रहे हैं।
डाउन साइड पे अगर देखा जाए तो डाउन साइड में यहाँ पे आपको एक छोटा सा ट्रेंड देखने के लिए मिलेगा। तो पहले तो मार्केट इस ट्रेंड को ब्रेक करेगी और इस ट्रेंड को ब्रेक करने के साथ साथ यहाँ पे 144 वाले लेवल्स ब्रेक कर देते हैं, तो इसके नीचे फिर हम लोग एंट्री करना स्टार्ट कर सकते हैं। एक अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो आपका यहाँ पे छोटा टारगेट बनेगा इन वाले लेवल्स का। अब इंतजार ये अभी ये चीज़ देखना आप लोग को थोड़ा सा इसका भी इंतजार करना पड़ेगा कि एक स्टॉप लॉस छोटा सा मिले। अगर यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस आपको छोटा नहीं मिल रहा है तो ये बहुत ही छोटा टारगेट है। अगर यहाँ पे आप लोग 1:1 की ट्रेड लोगे तो उस पर हम कहेंगे कि बहुत ज़्यादा आपका रिस्क बढ़ जाएगा उसमें, और 1:1 की ट्रेड बिल्कुल भी हम प्रेफर नहीं करते हैं। एटलीस्ट 1:3, 1:2 बहुत ज़्यादा अगर हुआ तो अच्छी ट्रेड नहीं मिल रही बहुत दिन से। अगर आपको लगता है कि पोजीशन बहुत अच्छी बना रही है तो 1:2 तब लेना, अदरवाइज 1:3 और 1:4 का ही हम लोग को प्रेफरेंस देनी चाहिए। और कभी कभी यहाँ पे जैसे इस लेवल की बात की जाए तो 1:10, 1:20 भी जा सकते हैं हम लोग। यहाँ पे देखा जाए तो बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस और उसके कंपेरिजन में काफ़ी बड़ा हम लोग टारगेट ले रहे हैं। तो ऐसे में यूजुअली होता क्या है ना कि आपका स्टॉप लॉस अगर हिट हो भी रहा है, मतलब मान लो कि अगर आपका स्टॉप लॉस इस केस में 7-8 बार भी हिट हो गया, अगर आप लोग 2 बार प्रॉफिट ले गए तो आपका सारा यहाँ पे लॉस भी कवर होगा और आप लोग प्रॉफिट में भी आ जाओगे। तो इसलिए स्टॉप लॉस लेना छोटा जरूरी है। अब यहाँ पे देखो टारगेट छोटा है तो इसलिए हम लोग छोटा ही स्टॉप लॉस प्रेफर करेंगे। अब उसके बाद अगर जो सेकंड टारगेट हम लोग जो लेंगे वो यहाँ पे इन वाले लेवल्स तक के लिए हो सकते हैं, यहाँ पे 141.40 के आसपास। यहाँ पे भी हम लोग रख सकते थे बट उसका कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता क्योंकि वो फिर से एक छोटा टारगेट बन जाता। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो मार्केट का यहाँ पे अगर देखो तो एक बार को यहाँ पे डिप लेके नीचे भी आई है यहाँ पे विक बनाने के लिए। तो मेनली अगर देखा जाए तो अच्छा जो आपको सपोर्ट मिलेगा 141.40 के आसपास है। तो डाउन साइड अप साइड दोनों के ही टारगेट आप लोग अपने सिस्टम पे मार्क कर लेना। अब क्रूड ऑयल में थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दिए अभी, क्योंकि ड्राइंग्स यहाँ पे, क्योंकि अभी फिलहाल हम भी ट्रेड कर रहे थे। यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम लोग को एक थोड़ा सा डाउन साइड देखने के लिए मिला है। एक चीज़ अगर नोटिस करोगे, पहले आवरली टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं यहाँ पे, तो क्रूड ऑयल के अंदर अगर देखा जाए तो टॉप से यहाँ पे लगातार मार्केट रिजेक्शन ले रही है। डाउन साइड पे भी एक ट्रेंड बन रहा है, बट डाउन साइड पे दो बार अगर देखा जाए तो मार्केट एक बार को यहाँ पे फॉल हो चुकी है। तो इस ट्रेंड का इतना ज़्यादा कोई एसेंस है नहीं। एक बार होता है तो अच्छा रहता है क्योंकि मतलब अगर देखा जाए तो इस ट्रेंड को मार्केट रिस्पेक्ट कर रही है। दूसरी बार भी लेकिन अगर हो के यहाँ पे मार्केट ऊपर जा रही है तो अगर ये देखा जाए तो ये वाली जो ट्रेंड है डाउन साइड वाली वो थोड़ी सी वीक होती जा रही है, लेकिन इसको अभी भी हम लोग प्ले में रखेंगे, अभी इसको नहीं हटा रहे हैं क्योंकि अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले सकती है। और अगर ये ट्रेंड नहीं रहा, हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, अचानक से यहाँ पे इस ट्रेंड पे सपोर्ट लेने लगी तो हम लोग को लगने लगेगा कि भाई कहाँ से सपोर्ट ले लिया अचानक से। तो ये शौक ट्रेडिंग के वक्त तो नहीं लेना चाहिए, तो इसलिए मार्क करके रखो, सेफर साइड पे अच्छा रहेगा। अब 15 मिनट पे दोबारा आते हैं तो अगर देखा जाए तो इनिशियली सुबह सुबह अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स पे एक ट्रेड इनिशिएट हो चुकी है, बट अभी हम लोग को फिर से यहाँ पे मौका मिल सकता है। ये वाली ड्राइंग सब हटा देते हैं। अभी तक का टारगेट तो अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के आसपास का ही रखा हुआ है अभी के लिए। यहाँ पे अगर आपको ट्रेड में एंट्री करनी है तो यहाँ पे हम कहेंगे कि इन वाले लेवल्स के आसपास या इन वाले लेवल्स के आसपास आपको ध्यान देना होगा कि मार्केट रीटेस्टिंग कहाँ पे कर रही है। रीटेस्टिंग इन the sense अभी आपको समझा दे रहे हैं 2 सेकंड के अंदर। अब यहाँ पे देखो दो एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं आपके, या तो पहला देखा जाए तो वो 666 मतलब 4 बार 6 4 टाइम 6। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो उसके बाद अगर यहाँ पे रीटेस्टिंग नहीं होती तो 6649 के आसपास हम लोग एंट्री कर सकते हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ, अब यहाँ पे देखो मार्केट में आपको ये मोमेंटम फॉलो करना पड़ेगा कि यहाँ पे रीटेस्टिंग कब हो रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए, मान लेते हैं कि मार्केट यहाँ पे आती है, सपोर्ट ले लेती है, उसके बाद ऊपर जाके फिर से ये वाले लो ब्रेक कर देती है, तो हम लोग यहीं पे एंटर कर लेंगे। मान लेते हैं कि ये चीज़ नहीं होता है, मार्केट सीधा यहाँ पे आ जाती है, तो यहाँ पे अगर 6648 पे यहाँ पे सपोर्ट लेती है, फिर ऊपर जाती है, रीटेस्ट करती है और फिर इस लो को ब्रेक करती है, तो हम लोग इस पॉइंट पे एंटर करेंगे। तो ये दोनों हम लोग के एंट्री पॉइंट हो सकते हैं पोटेंशियल, तो इसको आप लोग याद रखना, भूलना नहीं। उसके बाद हम लोग अगर देखा है तो डाउन साइड पे यहाँ पे जो टारगेट्स लेंगे वो यहाँ पे 6599 के होंगे। सोलो टारगेट ले रहे हैं यहाँ पे, सिंगल टारगेट ले रहे हैं क्योंकि ये ट्रेंड लाइन के आसपास है। और अगर मान लेते हैं कि इस टारगेट को ब्रेक करने के बाद ट्रेंड लाइन भी यहाँ पे ब्रेक कर देता है, तो फिर उसके बाद डाउन साइड पे हम लोग यहाँ पे 6540 तक का टारगेट और ले सकते हैं। बस ये ट्रेंड लाइन आपके लिए एक इशू रहेगा। बाकी उसके बाद अगर देखा जाए तो ट्रेडिंग यहाँ पे सिंपल ही है। अप साइड पे फिलहाल अगर देखा जाए तो हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे जाना, बट अप साइड पे अगर आपको यहाँ पे ट्रेड लेनी है तो एक चीज आप लोग देख सकते हो, बॉटम पे आप लोग को रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा कि यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न या कोई भी तरह का बुलिश पैटर्न कब बन रहा है, उसके बेसिस पे आप लोग 6728 का और उसके बाद अगर देखा जाए तो 6765 का टारगेट आप लोग ले सकते हो। यहाँ पे आपके लिए मार्क कर दे रहे हैं, इस वाले लाइन को भी थोड़ा सा नीचे कर देना ताकि आपको पता लग जाए कि ये टारगेट है हमारा। तो ये दो टारगेट्स यहाँ पे हम लोग के लिए जा सकते हैं। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी जरूर दबाना। Okay bye.